Hey guys welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में Airpods Pro ANC quality जो कि मैंने परचेज की है मीशो से, जस्ट थ्री हंड्रेड रुपीज़ में मिल गए थे मेरे को ये ईयरबड्स। तो इनका फुल रिव्यू देने वाला हूँ। तो यहाँ पे इनकी पैकिंग तो काफ़ी सही लग रही है और थ्री हंड्रेड काफ़ी कम प्राइस रेंज होता है और मीशो से ये मैंने पहला प्रोडक्ट ऑर्डर किया है, तो इसका रिव्यू देने के लिए मैं तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ। बाकी यहाँ पे बॉक्स पे कुछ डिटेल्स मेंशन की गई है, तो ये सभी पढ़ सकते हो। बाकी यहाँ पे ये एक सील बॉक्स पैक है, तो एक बार इसको आपके सामने ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसी क्या क्वालिटी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे मैं इसकी सील को ओपन करता हूँ। वैसे इनका प्राइस रेंज काफ़ी कम है यार, मतलब थ्री हंड्रेड रुपीज़ में ईयरबड्स मिलना काफ़ी नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल लगता है, पर अपन चेक करते हैं कि किस टाइप से क्वालिटी देखने को मिलेगी। सो फाइनली बॉक्स को एक बार ओपन करते हैं। ओके सो एज एक्सपेक्टेड यहाँ पे क्वालिटी तो काफ़ी कॉम्प्रोमाइज लग रही है और लगनी भी थी क्योंकि uh, इसके प्राइस सेगमेंट बहुत कम है। तो यहाँ पे इसे अच्छे से पैक किया गया है जो कि बहुत सही है। बाकी यहाँ पे देखते हैं और क्या कंटेंट्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे <laughs> अंदर वाले सेक्शन के अंदर ये काफ़ी चीप क्वालिटी लग रही है, बट ठीक है। यहाँ पे कुछ पेपर्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ है, तो पीछे की साइड में यहाँ पे इंग्लिश है तो इंग्लिश पढ़ सकते हो, या फिर यहाँ पे एक केबल प्रोवाइड की गई है। तो यहाँ पे type A to lightning cable provide की गई है और केबल की लेंथ इतनी छोटी है कि आपको अलग से ही परचेज करनी पड़ेगी, तो ये सब किसी काम के नहीं है। अपन तो ईयरबड्स चेक कर लेते हैं। ईयरबड्स अगर सही आ जाए तो बस अपना हो जाएगा। तो यहाँ पे बहुत सारे स्टिकर्स पता नहीं क्यों चिपकाए हुए हैं, तो मैं एक बार इनको उखाड़ लेता हूँ। ओके सो क्वालिटी वाइज तो काफ़ी सही लग रहे हैं गाइस, लिटरली मतलब ऐसा लग ही नहीं रहा कि ये थ्री हंड्रेड के हैं, क्योंकि इसकी क्वालिटी तो मेरे को काफ़ी सही लग रही है। बाकी एक बार हिंजेस चेक कर लेते हैं। शिट, हिंजेस भी परफेक्ट है, मतलब क्या बात है यार, इतने कम प्राइस सेगमेंट के अंदर हिंजेस भी एकदम परफेक्ट है और कहीं से भी चीप वाली फीलिंग तो नहीं आ रही है क्वालिटी को देख के। ओके सो ये ईयरबड्स चार्ज नहीं थे तो मैंने इन्हें चार्ज पे लगाया और यहाँ पे आप देख सकते हो कि रेड लाइट ब्लिंक कर रही है। तो इतने कम प्राइस सेगमेंट में यहाँ पे चार्जिंग के लिए लाइट भी प्रोवाइड कर दी, जो कि बहुत अच्छी बात है। ओके सो इन ईयरबड्स को मैंने चार्ज कर दिया है और यहाँ पे फाइनली अब इसे कनेक्ट करके चेक करते हैं कि किस टाइप से साउंड क्वालिटी वगैरह देखने को मिलेगी।
वैसे अगर बात की जाए इनके बिल्ड क्वालिटी की तो मैं बता चुका हूँ कि टॉप नॉच होने वाली है। बाकी एक बार ईयरबड्स निकाल के चेक कर लेते हैं कि किस टाइप से क्वालिटी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रॉपर सही क्वालिटी देखने को मिल जाएगी और ईयरबड्स की भी क्वालिटी काफ़ी सही लग रही है। और यहाँ पे कुछ सेंसर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं जिनको वीडियो में आगे टेस्ट करेंगे। बाकी यहाँ पे एक बार इसे फ़ोन से कनेक्ट कर लेते हैं। वैसे तो ये एंड्रॉयड से भी कनेक्ट हो जाते हैं, पर इस वीडियो में मैं आपको इसको आईओएस से कनेक्ट करके बताऊंगा। तो यहाँ पे लिखा आ चुका है टी डब्ल्यू एस, तो इसके ऊपर क्लिक करके इनको कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, सो iOS के अंदर वार्निंग शो हो चुकी है कि ये ओरिजिनल Airpods Pro नहीं है, जो कि होना भी था क्योंकि काफ़ी कम प्राइस सेगमेंट के है। ओके, सो ये कनेक्ट तो हो चुके हैं और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल गए हैं। तो फाइनली ये ईयरबड्स जो है ये कनेक्ट हो चुके हैं। ओके, सो इन ईयरबड्स को मैंने पर्सनली यूज़ किया, दो से तीन अलग अलग टाइप के गाने सुन के देखे और ऑनेस्टली बताऊं तो इनकी क्वालिटी काफ़ी सही रहने वाली है और 300 के हिसाब से मैंने पर्सनली एक्सपेक्ट नहीं किया था, पर इनकी क्वालिटी काफ़ी सही है और कोई भी 1000 टू 1500 के ईयरबड्स को टक्कर दे सकते हैं ये, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होने वाले हैं और ईयर के अंदर आराम से फिट हो जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और साउंड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे एक सैंपल सुना देता हूँ आपको। तो अभी मैंने आपको एक सैंपल सुनाया और काफ़ी हद तक इनकी साउंड क्वालिटी का आइडिया लग गया होगा। अगर ऑनेस्टली बताऊं तो 1000 से 1500 वाले जो ईयरबड्स आते हैं उतनी साउंड क्वालिटी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 300 के अंदर, जो कि बहुत अच्छी बात है। और बेस वगैरह भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, ईयर के अंदर आराम से फिट हो जाते हैं इनके डिज़ाइन की वजह से और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। ओवरऑल एक कॉम्पैक्ट सा प्रोडक्ट है और इसको आप कहीं भी आराम से कैरी कर सकते हो। लुकिंग वाइज काफ़ी सही दिखता है और हिंजेस वगैरह हाई क्वालिटी के प्रोवाइड किए गए हैं। तो 300 के हिसाब से इतना मिल रहा है, वो मेरे हिसाब से बेस्ट है। उसी के साथ इसके बॉक्स पे लिखा है एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन और इसके अंदर ऑप्शन भी प्रोवाइड किया गया है नॉइस कैंसिलेशन का, पर मेरे को नहीं लगता कि ये इतना ज़्यादा वर्क करता है और मैंने पर्सनली ट्राई किया और उतना ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं आता है। तो नॉइस कैंसिलेशन और ट्रांसपेरेंसी मोड इसके अंदर कुछ इतना अच्छे से वर्क नहीं करते, जो कि एक्सेप्टेबल है यार। 300 में आप क्या क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। और इन ईयरबड्स के अंदर कुछ सेंसर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं, तो इनको टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करके आप सॉन्ग्स को प्ले या फिर पॉज भी कर सकते हो। तो इस तरीके से प्ले पॉज हो जाता है, या फिर दो बार प्रेस करोगे तो नेक्स्ट या प्रीवियस सॉन्ग प्ले कर सकते हो।
तो ये सारे फीचर्स प्रोवाइड किए गए हैं इन ईयरबड्स के अंदर और सेंसर्स इनके अंदर वर्किंग रहने वाले हैं। बाकी गेमिंग की बात करें तो गेमिंग के लिए ये सूटेबल नहीं रहेंगे क्योंकि इसके अंदर पिंग काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है और गेमिंग के लिए मैं इनको रिकमेंड नहीं कर सकता। तो लास्ट में अगर बात करें कंक्लूजन की तो इन ईयरबड्स को आप ज़रूर से कंसिडर कर सकते हो अगर आप कोई हज़ार पंद्रह सौ के ईयरबड्स लेने का सोच रहे हो तो, क्योंकि लगभग वही सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाता है जस्ट थ्री हंड्रेड रुपीज में। तो ये चीज़ काफ़ी सही है और मीशो से आप इन ईयरबड्स को परचेज कर सकते हो। मैं क्लियर कर चुका हूँ कि गेमिंग के लिए ये सूटेबल नहीं है और नॉइस कैंसिलेशन इनके अंदर वर्किंग नहीं है। बाकी साउंड क्वालिटी एकदम टॉप नॉच है, बिल्ड क्वालिटी टॉप नॉच है और ये काफ़ी है इन ईयरबड्स के प्राइस सेगमेंट के हिसाब से और सेंसर्स भी वर्किंग है, वो भी बहुत सही है। बाकी यहाँ पे कुछ एलईडी लाइट्स भी प्रोवाइड की गई है, तो ओवरऑल काफी अच्छा प्रोडक्ट है। तो अगर आपको परचेज करने हो तो मीशो की Buying link देखने को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, तो डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक कर लेना। उम्मीद है आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो, कुछ नया हटके लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मैं इसी टाइप के प्रोडक्ट्स के वीडियोस आपके लिए लाने की कोशिश करता रहूंगा। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।